नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके पसंदीदा चैनल टारगेट विद ABHINANDAN में। आज हम आपको UPSC Prelims की कुछ subheadings के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं, हमारे मेन सब्जेक्ट्स हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और science and environment and ecology. तो उसको कुछ subheadings में भी डिवाइड किया करके पढ़ाया जा सकता है और उससे आपका सिलेबस जितने देखने में जितना बड़ा है वो आपके लिए उतना ही छोटा हो जाएगा। जैसे हिस्ट्री ऑफ इंडिया में जब जीएस की हम बात करते हैं तो हिस्ट्री ऑफ इंडिया में ancient history, medieval history, modern history और इंडियन नेशनल मूवमेंट होता है। ज्योग्राफी को इंडिया एंड द वर्ल्ड पढ़ना होता है हमें। Physical geography, world political geography, geography of India, agriculture. फिर आता है पोर्शन इंडिया पॉलिटी का। तो इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस में आपको constitution and political system, government and administration India and world, Panchayati Raj and public policy, judiciary and legal rights, economic and social development यानी इकोनॉमिक्स जिसको बोलते हैं, उसमें आपको structure of the Indian economy and demographics, poverty, planning and finance and economic social development, agriculture in the national economy, Indian industrial industries and trade, the the tertiary sector in the Indian economy. फिर पोर्शन आता है आपका जनरल साइंस का, जहाँ पर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के वन लाइनर्स याद करने होते हैं। और इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में आपको issues on environment, ecology, biodiversity and climate change ये होता है। इसके लिए आपको इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी के लिए साइंस की N C R Ts specially bio वाली पढ़ी जा सकती हैं। ठीक, अब आते हैं आपका जो सी सैट का पोर्शन होता है। सो सी सैट के पोर्शन में आपका होता है mental ability and management ability पहला पोर्शन, उसमें mental ability, analytical and logical reasoning, दूसरा अरिथमेटिक, तीसरा ज्योमेट्री एंड मेंसुरेशन, चौथा परमुटेशन, कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी, पांचवा time and distance, six data interpretation, seven general comprehension, eight English language comprehension, nine interpersonal skills, communication and decision making. अगला पोर्शन होता है जनरल नॉलेज का, जिसमें world panorama, Indian panorama and sports and games. यहाँ से करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। करंट अफेयर्स में स्पेशली जब आप जाते हैं तो आपको international, national, sports and games, science and technology, science and technology का जी एस थ्री में भी काफ़ी यूज़ है। एस ए से एस ए के लिए आप कुछ सैम्पल एस एस पढ़ लीजिएगा, वो काफ़ी हैं। तो ये हमारा वीडियो जो था, इसमें आपको हमने आपको जीएस की पेपर वन और पेपर टू जो प्रीलिम्स में होते हैं उनकी subheadings के बारे में डिस्कस किया है। एक बार आप इसे फिर से देख लीजिए, ज़रूरत पड़ने पे आप इसकी स्क्रीनशॉट भी यहाँ से ले सकते हैं। ये हो गया आपका जी एस टू यानी C SAT civil service aptitude test, और ये है आपका G S one. G S one ये जो हमारे जीएस का पेपर होता है, जहाँ से आपकी मेरिट डिसाइड होती है। ठीक है, इससे आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। और आने वाले वीडियोस में हम आपको सोशियोलॉजी ऑप्शनल के पूरे लेक्चर्स देंगे और साथ में जीएस के भी जो subheadings हैं, मेंस के पेपर होते हैं जीएस वन टू थ्री और फोर, उसके लेक्चर्स को डिस्कस किया जाएगा। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। Next will be our sociology optional will be starting with. Thank you.